Good morning students. Students of class three, book Dewdrops, term two, second term की बुक। आज हम पढ़ेंगे social studies. Page number, take out page number 165, lesson 1, rivers of India. तो इंडिया में जो नदियाँ हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। Tick the correct statement. The snow of the mountains melt to form rivers. तो जो माउंटेन्स के ऊपर जो स्नो है, बर्फ पड़ती है, वही मेल्ट होके रिवर में फॉर्म होती है। River gives water to help farmers to grow the food we eat. So rivers होती है वो हेल्प करती है फार्मर्स को फ़ूड ग्रो करने में जो हम खाते हैं। True. River water is not good for the plants. तो ये प्लांट के लिए अच्छा नहीं है। This is wrong. Now let's read the lesson. Rivers are large fresh water bodies. तो रिवर्स जो होती है बड़ी बड़ी होती है और फ्रेश वाटर बॉडीज होती है, इसलिए उसका पानी पीने लायक होता है। They are born high up in the mountains. तो वो कहाँ से आती है? वो माउंटेन्स पे से आती है। जब ऊँचे माउंटेन्स पे स्नो मेल्ट होती है तब वो रिवर्स फॉर्म होती है। They flows down from the mountains to the plains where crops are grown. तो वो फ्लो करके प्लेन्स में आती है नीचे की तरफ, जहाँ पर क्रॉप्स उगाई जाती हैं, फसल उगाई जाती है। Finally they enter the sea, और फिर लास्ट में वो सी में मिल जाती हैं। A river passes through three stages of life. So river की थ्री स्टेजेस बताई गई है। Let's understand these stages. The young river और द अपर कोर्स। सो जहाँ से शुरू हो रही है वो यंग रिवर या फिर सबसे ऊपरी पार्ट जहाँ से वो आ रही है। द मिडिल एज रिवर और मिडिल कोर्स। सो बीच में जहाँ आ रही है, एंड द ओल्ड रिवर जहाँ वो खत्म हो रही है, और the lower course. The young river is quick and fast with a lot of energy. So young river होगी जो जहाँ से शुरू हो रही है वो बहुत ही फास्ट होगी, तेज़ी से बहती होती है with lot of energy. It looks small but has a rapid flow that can cut through rocky hills and mountains. वो देखने में वो स्ट्रीम उसकी छोटी लगती है मगर उसका फ्लो जो होता है बहुत ही तेज़ बहाव होता है, जिसकी वजह से वो रॉकी हिल्स को भी काट सकती है, माउंटेन्स में भी वो निशान बना के कट करती हुई निकलती है। At this stage a river can create a waterfall, और इसी समय वाटरफॉल्स बनते हैं क्योंकि वो माउंटेन से ऊंचाई पे नीचे की तरफ आती है। The middle aged river grows to become wider and slows down. अब जब नीचे की तरफ वो आ जाती है तो वो उसका बहाव धीरे कम हो जाता है और वाइडर मतलब चौड़ी हो जाती है। At this stage it leaves the high and steep mountains and enters the plains. अब वो माउंटेन से नीचे आके प्लेन में एंटर कर जाती है, जिससे उसका बहाव स्लो हो जाता है, धीरे हो जाता है। Its speed decreases, speed कम पड़ जाती है। As it has a lot of weight in the form of silt, rocks, boulders that have now broken down. So जब वो माउंटेन से नीचे उतरती है तो वो बहुत सारा अपने साथ, जब रॉक्स को काटती हुई, माउंटेन्स को काटती हुई आती है, बहुत सारा सिल्ट, रॉक और बोल्डर लेके आती है। मतलब छोटे छोटे पीसेस होते हैं जो रॉक्स और माउंटेन्स के, वो उसके साथ बह के नीचे आ जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी स्पीड कम हो जाती है। It may it meanders as it flows and deposits the material here and there. So वो इधर उधर लूप्स बनाती हुई फ्लो करती है, जिसकी वजह से वो अपने अपने ये जो मटेरियल जो वो बहा के लाती है वो इधर या उधर डिपॉजिट कर देती है। These deposits are the rich alluvial deposit that make the soil fertile to grow. और यही जो डिपॉजिट्स होते हैं जो बह के उसके साथ होते हैं आते हैं, उसको एलुवियल डिपॉजिट्स कहते हैं, जो सॉइल को फर्टाइल बना देती है, जिससे हम क्रॉप उगाने के लिए वो ज़्यादा फर्टाइल हो जाती है। The old river reaches the end of its journey. So जब लास्ट में वो सी में मिलती है वो ओल्ड रिवर कहलाती है, जहाँ पर उसकी जर्नी खत्म होती है। The end of the river is called its mouth, उसे हम माउथ कहते हैं। The speed of the river is very slow and it again deposits a lot of material at the mouth. So उसकी रिवर की जो स्पीड होती है बहुत कम होती जाती है और वो डिपॉजिट्स को उसके जो माउथ होता है वहाँ पर बहुत सारे डिपॉजिट करती जाती है, क्योंकि फ्लो कम हो जाता है तो वो डिपॉजिट्स रुकते जाते हैं और एक जगह इकट्ठे होते जाते हैं। Many rivers form a triangular shaped area called delta. So एक ट्रायंगुलर शेप्ड का बन जाता है जिसे डेल्टा कहते हैं। At the mouth before the river joins the sea, जहाँ पर सी से रिवर मिलने वाली होती है वहाँ पर वो इस तरह का ट्रायंगुलर शेप एरिया बना देती है जिसको डेल्टा कहते हैं। और delta region is very fertile. वो रीजन जो होता है डेल्टा वो बहुत फर्टाइल होता है क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे डिपॉजिट्स होते हैं। The Ganga Brahmaputra delta is the biggest delta in the world. So सबसे बड़ा डेल्टा वर्ल्ड में है Ganga Brahmaputra delta. It has swampy marshes covered by mangrove forest called the Sundarbans. तो स्वैम्पी मार्शेस है, दलदली एरिया है जो मैंग्रोव फॉरेस्ट से कवर्ड है, जिनके हम सुंदरबंस कहते हैं। These forest get their name from the Sundari trees that grow here. So यहाँ पर सुंदरी नाम के ट्रीज ग्रो होते हैं, इसलिए इनका नाम सुंदरबंस पड़ा। MCQs, rivers are large fresh क्या है water bodies. A river has dash stages of life. So कितनी है? Three.
Now types of river. In India rivers are of two types. तो इंडिया में दो तरह की रिवर्स हैं, स्नो फेड और रेन फेड। स्नो फेड मतलब जो बर्फ़ के पानी से बर्फ़ के पानी से है और रेन मतलब जो बारिश के पानी से है। Dams are constructed across rivers. They form walls that act like barriers and stop the rivers from overflowing. They store and provide water for irrigation, production of hydro electricity. So ये डैम्स और रिवर्स के बारे में दिया है। रिवर्स के ऊपर डैम्स बनाए जाते हैं उस पानी को स्टोर करने के लिए, नहीं तो फिर आसपास के एरिया में बाढ़ आ जाती है और फिर इन्हीं इसी स्टोर्ड पानी को इरिगेशन और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए काम में लिया जाता है। नाउ स्नो फेड रिवर्स, जो बर्फ़, पिघली हुई बर्फ़ से जो रिवर्स बनती है। Snow fed rivers are those rivers that get their water from the snow that melts on the mountain. So जब माउंटेन्स की स्नो मेल्ट हो जाती है तो ये रिवर्स फॉर्म होती है। The Himalayas remain snow covered throughout the year. So Himalayas जो होते हैं पूरे साल ही स्नो से कवर रहते हैं। They are covered with glaciers that look like rivers of ice. So वो ग्लेशियर्स से कवर रहते हैं, चारों तरफ बर्फ़ जमी रहती है, ऐसा लगता है कि बर्फ़ की नदियां हैं। These glaciers और huge blocks of ice sheets melt down to form streams that flow from the mountains. So ये ग्लेशियर्स होते हैं वो धीरे धीरे जो आइस शीट्स होती हैं, बर्फ़ के बने हुए ब्लॉक्स होते हैं बड़े बड़े, वो धीरे धीरे मेल्ट होते हैं और फिर वो माउंटेन से फ्लो होके नीचे की तरफ आते हैं। Many such streams join to form the river. इस तरह से बहुत सारे स्ट्रीम्स आपस में मिलकर रिवर फॉर्म करते हैं। A glacier are so huge that these rivers have water throughout the year. So इतने बड़े बड़े ग्लेशियर्स होते हैं कि वो पूरे साल जैसे पिघलते हैं तो इन रिवर्स में पूरे साल ही पानी रहता है। These rivers are perennial rivers. इनको पेरेनियल रिवर्स कहते हैं। These, this means that they don't become dry. इसका मतलब यह है कि वो कभी भी सूखेंगी नहीं। सो, जो रिवर्स सूखती नहीं है उन्हें हम पेरिनियल रिवर्स कहते हैं। They keep giving water to the people living in the region where they flow. So जहाँ पर वो फ्लो करती है उसके एरिया में जो लोग रहते हैं उनके पास हमेशा पानी अवेलेबल रहता है। The Ganga, Yamuna, Brahmaputra, Indus are snow fed rivers that flow throughout North India and और the northern plains and make the area fertile. So North India, northern side plains में जो रिवर बहती है वो है गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, इंडस, जो उस एरिया को फर्टाइल रखती है। The area that gets watered by a river and its tributaries is called its basin. तो जो एरिया पानी, रिवर के पानी से जिन एरिया में रिवर का पानी और उसकी ट्रिब्यूटरी से पानी मिलता है, उन्हें हम बेसिन कहते हैं। Rivers are joined by their tributaries as they flow down. जैसे जैसे रिवर्स नीचे बहती है, उनकी ट्रिब्यूटरीज उनको आपस में ज्वाइन करती रहती है। A tributary is a small river that joins a large river. So बड़ी बड़ी नदियाँ बहती हैं, जब उनमें आके छोटी नदियाँ मिल जाती हैं तो वो छोटी नदियाँ होती हैं, उन्हें ट्रिब्यूटरी कहते हैं। The Yamuna is the main tributary of river Ganga. So river Ganga बहुत बड़ी है, उसकी ट्रिब्यूटरी यमुना है जो उसमें आगे जाकर मिलती है। Ganga, it originates from Gangotri glacier in Uttarakhand. So Uttarakhand में जो गंगोत्री ग्लेशियर है उससे ओरिजिन होता है गंगा नदी का। It flows down the mountains and reaches the plains at Haridwar. और फिर वो बहती हुई हरिद्वार में आती है। In Bangladesh another river called Brahmaputra joins the Ganga. और फिर बांग्लादेश में जा बांग्लादेश में जाकर ब्रह्मपुत्रा गंगा को ज्वाइन करती है। It then drains into the Bay of Bengal. और फिर वो लास्ट में बे ऑफ बंगाल में जाकर मिल गिरती है। Allahabad, Kanpur, Patna and Varanasi are some of the main cities located on the banks of river Ganga. So river Ganga की मेन सिटीज़ जो हैं, जिनको तीर्थ यात्रा भी बोलते हैं, Allahabad, Kanpur, Patna and Varanasi. Now Yamuna. River Yamuna has its source in Yamunotri glacier. So Yamuna Yamunotri glacier से आती है। The river flows down the mountains and reaches the plain. तो माउंटेन से बहती हुई प्लेन्स पे आती है। Delhi and Agra are located on its bank. So Yamuna के किनारे दिल्ली और आगरा बसे हुए हैं। It joins the river Ganga at Allahabad. तो रिवर गंगा में वो इलाहाबाद में ज्वाइन करती है। The place where they meet is called Sangam. और जहाँ पर वो मिलती है उस प्लेस को हम संगम कहते हैं। Brahmaputra, its source is near Lake Mansarovar in Tibet where it is called the Tsangpo. Tsangpo. तो ब्रह्मपुत्रा का सोर्स का है लेक मानसरोवर में जो तिब्बत में है, उसे हम स्वांगपो कहते हैं। Only a part of this river flows through India. इसका सिर्फ कुछ ही पार्ट होता है जो इंडिया में फ्लो करता है। It enters India in Arunachal Pradesh. Tibet से अरुणाचल प्रदेश में, इंडिया में अरुणाचल प्रदेश में ये एंटर करती है। It then flows through the state of Assam and joins the river Ganga. तो वो अरुणाचल प्रदेश से फिर आसाम में और आसाम से में आके वो रिवर गंगा में ज्वाइन होती है, which is called by the name Padma और प्रयाग, जिसे हम प्रयाग कहते हैं इन बांग्लादेश, जो बांग्लादेश में मिलती है। Indus, the Indus has its source near Mansarovar in the Himalaya. So Indus का सोर्स है वो मानसरोवर के पास ही है जो हिमालयाज में है। It is joined by five rivers Jhelum, Sutlej, Chenab, Ravi and Beas. तो ये पांच रिवर्स होती हैं जो इंडस को ज्वाइन करती है, झेलम, सतलुज, चेनब, रवि और Beas. All these rivers flow through Punjab. ये सारी रिवर्स पंजाब से फ्लो होती है। Punjab gets its name from the five rivers which flow through it. तो पंजाब का नाम ही पंच से पड़ा है, जिसका मतलब पांच रिवर्स जो आपस में फ्लो कर रही है। पंच और पंच मीन्स फाइव एंड अब means water. River Indus flows into Pakistan and drains into the Arabian Sea. फिर वो पाकिस्तान से होती हुई अरेबियन सी में जा मिलती है। The Bhakra Nangal Dam is build on river Sutlej. तो रिवर सतलुज पे भाखड़ा नांगल डैम बना हुआ है। So that is for the day. Read this lesson at home up to page number 167. Thank you. Have a nice day. Bye children.